तो हेगाइस कैसे वाफ वी लोग तो आज मेरी मॉंश्र के एपिसोड नूमर 8 को एक्स्प्रेंट करने वाला हूं तो बिनाखिस लेर करें एपिसोड को शुरू करते हैं एपिसोड की शुरूरात होती है और अब टे 84 का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे गोबुरू का अजीब सी स्मेल के वादेश से उठ जाता है और देखता है कि जो हाफ वो है वो इवाल्व हो चुकी है और उसको देखने से ये भी पता चलता है कि वो गोबुरू के पीछे ए पीछे को देखने के बाद भी उसके पीछे भी लड़्टू हो जाती है क्योंकि उसकी बॉड़ी काफी जदा बड़ी है और काफी मस्कूलर भी होबुरू की नजर तीन्यों लड़कों के पर होती है जिस वैसे गोबुरू भी यह सूच लेता है कि उसको दूरी बनाया जाए और उसकी जो आखिया वह उसको वह सब चीज़र भी दिखा सकती है जो कि गोबुरू खुद भी नहीं देख सकता है दूसी तरफ जो विलेज अलडर है वह उन सब के ने भी चेंज किया रहा था एंड दूसी तरफ जो बाकी की गोबिलिन से वह सब भी गोबुरू के बार में पूछता है जो कि मिसिंग लग रहा था पर तब भी उसको पता चलता है कि उनका जो लीडर था है वो इवाल्व हो चुका है और उसको पास एक नया नेम भी है जिसका मतलब है जो भी उनसे पंगा लेगा उसकी मौत एंड मैं इसके नाम को प्रानौन्स करने की भी ट्राय नहीं करने वाला क्योंकि यह काफी जादा आजीव है और इसी दोरान वो गोबुर को अपनी लाइफ टाइम की लोयल्टी भी देता है वो डिसाइड करता है कि वो लोग जितने भी प्रिजनर्स है उनको छोड़ने वाले है और अगर कोई प्रिजनर्स के पास कोई जगह निया खड़ जाने के लिए तब वो यहां पे कुछ समय के रह सकता है पर लेकिन कुछ फ्रिजनर्स खुद को उनसे सुपीरियर मानते थी इस वैसे वो लोग उसको बोलने लग जाते है कि अपने लिडर को बुलाओ हम लोग उससे बैटल करने के बाद इस जो पर लेकिन जो गोबुरु है वो सामने आता है और उनकी चैनल्स को एकसेट कर लेता है और उनको यह भी ओफर देता है कि तुम लोग एक साथ भी हमला कर सकते हो और यह सुनने के बाद वो जो बंदा था वो काफिजदा ओवर कॉंट्विडेंस के साथ अपनी फायर अबिल लेकिन जो गोबुरु को दूर गिरा देता है और लेकिन जो गोबुरु है वो अचानक से एक बार आता है और और उसको गूबुरु को इतना मारता है कि और अग्मरा हो जाता है excited ज़्यादा पावर देखने के बाद काफी ज़्यादा इंप्रेस हो जाते हैं और वो लोग उसे को फॉलो करने का ही डिसाइट करते हैं और उपर से गोबुरु के पास यह एपलेटी भी थी कि वो अपने बलड से लोगों को हेल भी कर सकता है और उनकी यह बात सुनने के पीचा नहीं छोड़ता इंड उसके बाद हमें दिखाये जाता है कि वो सबी लोग गोबुरु के जो सकलेटन आर्मिया उसके साथ लड़ रहते हैं ट्रेनिंग कर रहते हैं और उनको टास्क देने के बाद गोबुरु ब्लैक्समित के पास जाता है जिसके साथ वो आज से क परिमेंट करने लग जाता है जहांपे वो एक स्टोन डियमेज़ से एक नुव आर्मर लियाता है अपने लग के लिए फिर वो एक मॉंस्टर को समन करने का पत्राही करता है पर लेकिन वो एकदम आउट ओव कंट्रोल हो जाता है एंड उसकी कमांड भी निमान दाता है जि पर हमें 85 का सेन दिखाया जाता है जहांपे गोबुरु होट स्प्रिंग को और बढ़ा करने का डिसाइट करता है ताकि उनका जो एल्फ के साथ ट्रेड है वो और भी जदा बढ़ा हो सके एंड उनके साथ रिलेशन भी और भी बढ़िया हो सके देटी सिक्स में जाता है जिसको कि हमने काफी टाइम पहले देखा था एंड उसको देखने के बाद वहां पर क्या होता है वहां पर आप समझी जाओ वापस अपने घर पहुंचता है वहां पर रेड वालो अले लेड की एंड गुशा हो जाती है क्योंकि उसकी हालत को ज्यादा ठीक नहीं लग री थी एंड वो लोग रात के लिए उसको रेड़े रहने के लिए बोलते हैं यह किसले दिन वाली लड़की से मिलाता है और गोबुर यहीं बताता है कि कैसे यह जो फेज है लाइफ का यह काविज दे अमेजिंग है एंड वो हमेशा इस टाइम पे रहना चाता है फि इसी दोरा नहें को भी दिखाया जाता है जोकि कtant DC करता है क्या वह लोग लिए एक लिए यह बहुर जीत चुके थिए थे पार्टी का सीन दिखाया जाता है जहां पर वो सभी लोग एल्फ का सीक्रेट डांस देख रहे थे यह जो डांस था वो एल्फ लीडर की डॉटरी कर रही थी इस बात पर गोगरू भी कुश्चन करते है कि क्या है उनके लिए यह देखना एकदम सही रहेगा जिसपर एल्फ लीडर उसको यही पताता है कि कैसे उने की वेश से वो लोग यहाँ पे जिंदा है और यहाँ था कि वो लोग तो उसके बेस्ट फ्रेंड्स भी है जिसवेसे गोबुरू उनको काफी जीदा रिस्पेक्ट देता है और यहाँ तक कि ओनर करने के बाद उनको खा लेता है कि उसको और वी जीदा स्ट्रॉंग बना था उन पर्ल्स की मिदद से गोबुरू को ग्रैविटी के रिलड़ेट काफी कमाल की पाहर्स मिलीती जिसवेसे गोबुरू क्या करता है उसको एकदम तोड मरोड के एक क्राव की तरह बना देता है जो कि एक कैरेज की तरह काम करके एंड उनके हूपर अपनी जी स्लाइम एबिलेटी है उसकी मिदद से एक लियर भी बना देता है ताकि वो लोग एक साथ जुरूडे रहे अपनी ग्राविटी एबिलेटी की मिदद से वो लोग एक दम उसको हवा में उड़ाने लग जाते हैं और इस क्यारेज की मिदद से वो लोग यूमन सिवलाइजिशन तक पहुंचेंगे और ये सुनने के बाद जो यहाँ पर जितने भी यूमन से वो सब काफिसतर उदास ह चुके थे तब यहां में रेड हैर वाला गुरूप दिखाया जाता है जहां पर लोग ट्रेनिंग कर रहे थे यहां पर जो लड़की थी उसका विल्कुल भी फोकस नहीं लग रहा थे ट्रेनिंग में क्योंकि वो काफी उदास थी क्योंकि उसको वापस से यूमन डाउन मे वैसे वो लोग एक पार्टी करते हैं फिर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहां में पांच ग्रूपस बनाए जाते हैं और वो सभी लोग अलग अलग रास्ते से यूमन टाउन में जाने वाले हैं उनके बार में स्टड़ी करने वाले हैं इसी दुरान उनको जल्दी मिलेंगे गोबरु बताता है कि इस जगह पे रहते रहते उसने काफी सारी नई चीज़े खोई भी हैं पर लेकिन आपनी आगी की जड़ने में वो कई सारी नई चीज़े और नई जगह भी एक्स्ट्रोर करेगा एंड लड़ियों के साथ उसका जो नया डेस्टिन वो होने वाला है Garrison City जो कि उनका घार है एड़िसी तरी किसी जो एपिसोड है वो खतम जाता है जो गाइस कमें में बताना कि आपको एपिसोड कैसे लगा एंटेकर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना एंट चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना एंड आज की वीडियो के लिए इतना ही मिलते हैं नहीं सब्सक्राइब में तब तक लिए स्यावना रा